Hello everyone, I am Hemchand from Navjyoti Global School, Pharpani. This is class 7, subject science, chapter 11, Transportations in animals and plants. जो जंतु और पादपों में जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, परिवहन, इसके बारे में हमने लास्ट क्लास में स्टडी किया था, जिसमें हमने कुछ इसके इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़े थे, जिसमें ब्लड के बारे में हमने पढ़ा था। आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा blood vessels, sorry blood vessels. इसके बारे में हम पढ़ेंगे, जो रक्त वाहिनियाँ होती हैं इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। So start. There are different types of blood vessels in the body. You know that during inhalation a fresh supply of oxygen fills the lungs. Oxygen has to be transported to the rest of the body. इसमें कहा गया है कि जो शरीर के विभिन्न प्रकार की रक्त वाहिनियाँ होती हैं, जो रक्त को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती हैं। जो हमारा ब्लड होता है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जो ले जाता है, तो हम ये जान सकते हैं कि जो अंतः श्वसन के समय ऑक्सीजन की ताज़ा आपूर्ति फेफड़ों, जो फेफड़ों को भर देती है, तो रक्त इस ऑक्सीजन का परिवहन शरीर के अन्य भागों में करता है। ये कहलाते हैं ब्लड वेसल्स, जो रक्त वाहिनियाँ हैं ये कहलाती हैं। इसके बाद हम आगे पढ़ते हैं। Also the blood picks up the waste materials including carbon dioxide from the cells. This blood has to go back to the heart for transport to the lungs for removal of carbon dioxide, as you have learned in chapter 10. So two types of blood vessels, जो इसके टाइप्स होते हैं वो दो टाइप्स, दो प्रकार के होते हैं। इसमें पहला होता है arteries and veins are present in the body. So हम बात कर रहे थे कि जो इसके टाइप्स होते हैं, साथ ही रक्त कोशिकाओं से जो कार्बन डाइऑक्साइड सहित अन्य अवशिष्ट पदार्थों को ले लेता है। इस रक्त को वापस हृदय में लाया जाता है, जहाँ से यह फेफड़े में जाता है और फेफड़ों से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दी जाती है, जैसे कि आपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था।
और इस प्रकार शरीर में जो इसकी रक्तवाहिनियाँ होती हैं, जो टाइप्स हम पढ़े थे, इसमें फर्स्ट है आर्टरीज, जो जिसे हम धमनी एंड जो वेंस होता है सिरा, ये कहलाते हैं। अब जो है आर्टरीज जो होता क्या है इसके बारे में हम देखते हैं। Carry oxygen rich blood from the heart to all parts of the body. धमनियाँ हृदय से ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाती हैं। जो धमनी होती हैं, ये हमारी जो ब्लड है इसको ऑक्सीजन समृद्ध जो होता है रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाती है, ताकि जो रक्त प्रवाह तेज़ी से और अधिक दाब पर होता है। अतः धमनियों को भित्तियाँ, दीवार या मोटी और प्रत्यास्थ, ये चीज़ें इसमें होती हैं। आगे हम देखते हैं, ये एक्टिविटी हमने लास्ट क्लास में किया था, जिसमें हमने आपको बताया था कि place the middle and index finger of your right hand on the inner side of your left wrist. इस ये प्रैक्टिकल से हमने आपको एक्टिविटी के थ्रू समझाया था। इसके बाद हम देखेंगे हार्ट। अब जो हार्ट है, जिसे हम हृदय बोलते हैं, ये क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। आपने सुना होगा, the heart is an organ which beats continuously to act as a pump for the transport of blood, which carries other substances with it. हृदय वह अंग है जो रक्त द्वारा पदार्थों के परिवहन के लिए पंप के रूप में कार्य करता है। यह निरंतर धड़कता रहता है। आपने देखा होगा और फील भी किया होगा इसको। Imagine a pump working for years without stopping, absolutely impossible. Yet our heart working like a pump non-stop. Let us now learn about the heart. इसके बाद जो एक ऐसे पंप की कल्पना कीजिए कह रहा है जो वर्षों तक बिना रुके कार्य करता रहता है। आपने एक ऐसे पंप की कल्पना करनी है जो वर्षों तक बिना कार्य किए, मतलब बिना रुके कार्य करता रहता है। यह बिल्कुल असंभव प्रतीत होता है, फिर भी हमारा हृदय जीवन पर्यंत बिना रुके रक्त को पंप करने का कार्य करता रहता है। आगे बोल रहा है let us now learn about the heart. आइए हम हृदय के बारे में कुछ और जानकारी प्राप्त करें कह रहे हैं। इसके बारे में हम और जानकारी प्राप्त करते हैं। हार्ट क्या होता है देखते हैं। The heart is located in the chest cavity with its lower tip slightly tilted sorry tilted towards the left. कह रहा है जो हृदय वक्ष गुहा में स्थित होता है, जिसका निचला सिरा थोड़ी बाईं ओर झुका रहता है।
जो हमारी चेस्ट होती है तो यहाँ पे ये स्थित रहता है, जिसका जो निचला सिरा थोड़ी बाईं ओर झुका रहता है। Hold your finger inwards on your palm. इसके बाद अपनी फिंगर्स को भीतर की ओर मोड़ कर मुट्ठी बना लीजिए, कह रहा है। इसके बाद क्या हो रहा है? That makes your fist, your heart is roughly the size of your fist. इसके बाद आपके हृदय का जो साइज है लगभग आपकी मुट्ठी के बराबर होता है। आगे कहा गया है, what will happen if the blood rich in oxygen and the blood rich in carbon dioxide mix with each other? To avoid this from happening, the heart has four chambers. The two upper chambers are called the atrias, इसे हम सिंगुलर एट्रियम भी बोल सकते हैं, and the two lower chambers are called the ventricles. The partition between the chamber helps to avoid mixing up of blood rich in oxygen with the blood rich in carbon dioxide. <clears throat> अब इसमें हमें कहा गया है कि जो कह रहा है कि what will happen, ज़रा सोचिए, यदि हृदय में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन से समृद्ध रक्त परिस जो परस्पर मिल जाए तो क्या होगा। ऐसी स्थिति उत्पन्न न होने देने के लिए हृदय चार कक्षों में कह रहा है, जो चैम्बर्स होते हैं इसमें इसको बटा होता है, चार कक्षों में इसके बटा होता है। जो ऊपरी इसके दो कक्ष जिसे हम एट्रिया या आलिंद कहते हैं और निचले जो दो कक्ष होते हैं निलय कहलाते हैं। कक्षों के बीच का विभाजन दीवार ऑक्सीजन समृद्ध रक्त और कार्बन डाइऑक्साइड से समृद्ध रक्त को परस्पर मिलने नहीं देती। ये आप देख सकते हैं इसका देखिए स्ट्रक्चर, जो मानव हृदय का जो यहाँ पे चित्र आपको दिखाया गया है, सेक्शन ऑफ ह्यूमन हार्ट, इस टाइप का हार्ट होता है। इसमें वेना कैवा जो होता है, कावा, ये चीज़ें आप देख सकते हैं। इसका फिगर भी आप बनाएंगे नोटबुक में। इसके बाद है हार्ट बीट। अब हार्ट बीट क्या होता है इसके बारे में हम पढ़ते हैं, जिसे हम हृदय स्पंद बोलते हैं। The walls of the chambers of the heart are made up of muscles. These muscles contract and relax rhythmically. This rhythmic contraction followed by its relaxation constitute of heartbeat. Remember that heartbeats continue. Remember that heartbeats continue every moment of our life.
हृदय के कक्ष की जो भित्तियाँ पेशियों की बनी होती हैं, जो हृदय की जो कक्ष की जो भित्तियाँ होती हैं, ये पेशियों की बनी होती हैं। ये पेशियाँ लयबद्ध रूप से संकुचित और विश्रांति करती हैं। अब क्या होता है कि यह जो लयबद्ध संकुचित और उसके बाद होने वाले जो लयबद्ध विश्रांति दोनों मिलकर हृदय स्पंद, जिसे हम हार्ट बीट ये कह सकते हैं। आगे ये कह रहे हैं, जैसे याद रखिए हृदय का जो स्पंदन जीवन के हर क्षण होता रहता है। यदि आप अपने वक्ष की बाईं तरफ़ हाथ रखें तो अपने हृदय स्पंदों को महसूस कर सकते हैं। चिकित्सक आपके हृदय स्पंद को मापने के लिए किसका यूज़ करते हैं? स्टेथोस्कोप नामक एक यंत्र का उपयोग करते हैं। ये देख, ये इसे हम बोलते हैं हार्ट बीट। इसके बाद हम एक एक्टिविटी के थ्रू इसे समझते हैं। अलेवन पॉइंट टू में दिया गया है। Take a small funnel of six seven centimetre in diameter. छः से सात सेंटीमीटर व्यास की कोई एक कीप लीजिए। Fix a rubber tube fifty centimetre long tightly on the stem of the funnel. Stretch a rubber sheet or a balloon on the mouth of the funnel and fix it tightly with a rubber band. Put the open end of the tube on one of your ears, ears, ears. अब इसमें कहा गया है कि जैसे छः से सात सेंटीमीटर व्यास की कोई कीप लीजिए। कीप के स्तंभ पर रबड़ की एक नली लगभग पचास सेंटीमीटर से लंबी इसको आप कसकर लगाइए। इसके बाद कीप के मुख पर रबड़ की एक झिल्ली अथवा गुब्बारे को तान कर लगाइए और रबर बैंड की सहायता से इसे कस दीजिए। इसके बाद क्या होगा, आप ये देख सकते हैं इसको प्रैक्टिकली जो मॉडल इसने बनाया है स्टेथोस्कोप का, ये आपने करना है इस एक्टिविटी के थ्रू। और इसमें जो भी heart beat and pulse rate आएँगे ये आप टेबल में शो करेंगे। सो स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा टॉपिक। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे eleven point two excretion in animals. इसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे। कुछ टॉपिक्स हमारे और बचे हैं इस लेसन में। अलेवन पॉइंट थर्ड एक ट्रांसपिरेशन ये बचा है, इसको हम कल की क्लास में कंप्लीट करेंगे। थैंक्स।